आपको पता है क्रिकेट मैच को एक समय में 25 करोड़ लोग देखते हैं। क्रिकेट के अलावा शायद ही दूसरा ऐसा कोई खेल है जिसे देखने के लिए लोग इतने उतावले नजर आते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं wrap up और मैं हूं Pallavi Chand. क्रिकेट की बात भारत में की जाए तो यहाँ वर्ल्ड कप से लेकर ipl तक देश भर का हाल किसी त्योहार से कम नहीं होता। करोड़ों की संख्या में क्रिकेट प्रेमी होने के बावजूद ऐसे बहुत कम ही लोग हैं जो घरेलू क्रिकेट टूर्नामेंट के बारे में जानते हैं या उसे देखने के लिए इच्छुक होते। ranji trophy इन्हीं घरेलू क्रिकेट में से एक है और आज इस वीडियो में हम ranji trophy के बारे में ही बात करने जा रहे हैं। क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर ने कुछ दिन पहले ही ranji trophy पर एक ट्वीट कर लिखा कि मैं भी मुंबई के लिए खेलने को लेकर काफी उत्साहित रहता था। जब भी मुझे मौका मिलता था मैं खेलता था। हम तकरीबन 7 से 8 इंडियन प्लेयर मुंबई के ड्रेसिंग रूम में होते थे। हम सब काफी मजे करते थे। ये ट्वीट सचिन ने हाल ही में बीसीसीआई के एक बड़े फैसले को लेकर के किया, लेकिन वो फैसला क्या था, आइए जानते हैं। बीते दिनों board of control for cricket in India यानी बीसीसीआई ने एक आदेश जारी कर बताया था कि इस वक्त जो खिलाड़ी टीम इंडिया से बाहर चल रहे हैं वो 16 फरवरी से शुरू हुए ranji trophy में अपनी अपनी टीमों के साथ जुड़ जाए। उनके लिए ranji trophy खेलना अब अनिवार्य कर दिया है। बीसीसीआई ने इससे ये साफ कर दिया कि खिलाड़ी सिर्फ इंटरनेशनल क्रिकेट या फिर ipl को प्राथमिकता नहीं दे सकते, उन्हें घरेलू क्रिकेट में भी अब हिस्सा लेना होगा। इसी के मद्देनजर भारतीय क्रिकेट टीम के खिलाड़ी ishan kishan और shreyas iyer को टीम से बाहर कर दिया। अब यहाँ ये सवाल उठता है कि क्या है ये ranji trophy और क्यों है ये इतनी जरूरी। तो आइए जानते हैं और शुरुआत करते हैं इसके इतिहास से। असल में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई द्वारा स्थापित ranji trophy का नाम भारत के पहले क्रिकेटर रणजीत सिंह के नाम पर रखा गया था। रणजीत सिंह भारतीय क्रिकेट के पिता के रूप में जाने जाते हैं। वास्तव में उन्होंने कभी भारत के लिए नहीं खेला। दरअसल रणजीत सिंह उच्च शिक्षा के लिए इंग्लैंड चले गए, जहां उनका परिचय पहली बार क्रिकेट से हुआ। वे क्रिकेट के खेल में ऐसे रम गए कि स्नातक की पढ़ाई खत्म होने के साथ ही वे ससेक्स काउंटी टीम के कप्तान बन गए। जिस वक्त भारत इंग्लैंड का गुलाम था, उन्हीं दिनों रणजीत सिंह को इंग्लैंड क्रिकेट टीम में चुन लिया गया, जो अपने आप में ही हर एक भारतीय के लिए बहुत गर्व की बात थी। चौंकाने वाली बात तो तब हुई जब अपने पहले ही टेस्ट क्रिकेट मैच में क्रिकेट के पितामह कहे जाने वाले बर्ग ग्रेस का रिकॉर्ड उन्होंने तोड़ दिखाया। इसके बाद रणजीत सिंह को लोग रणजी के नाम से जानने लगे थे। उन्हें सम्मान देने के लिए सन 1934 में पहली बार भारत में ranji trophy का आयोजन हुआ। आज ये भारत में सबसे बड़ी घरेलू क्रिकेट प्रतियोगिता में मानी जाती है। ये था ranji trophy के पीछे का इतिहास। अब जानते हैं आखिर क्यों ranji trophy इतनी महत्वपूर्ण है। आज से ही नहीं, जब 2008 से पहले ipl नहीं था तब भारतीय खिलाड़ी ranji trophy से ही भारतीय क्रिकेट के लिए चुने जाते थे।
यहाँ तक कि क्रिकेट के महान खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर अपने संन्यास से एक साल पहले तक महाराष्ट्र के लिए ranji trophy खेला करते थे। ranji trophy खेलना किसी भी क्रिकेटर के लिए राष्ट्र क्रिकेट में एंट्री गेट माना जाता है। इस वक्त भी चल रहे ranji trophy का फाइनल मैच काफी रोमांचक नजर आ रहा है, जहां मुंबई और विदर्भ की टीम आमने-सामने है। अब देखना होगा कि ranji trophy हमें कितने धुरंधर खिलाड़ी ला कर देगी। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए wrap up. साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।